So hello everyone my name is Pritam Paul and welcome to another video So today in this video I will be telling you guys about exactly why you should not use any crack software आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप लोग को crack software क्यों यूज नहीं करना चाहिए तो इससे पहले हम लोग बात करें कि softwares किस तरह के होते हैं पहले तो जान लोग कि softwares दो तरह के होते हैं एक होता है system software दूसरा होता है application software तो system software हम लोग किसको बोलते हैं जैसे कि operating systems उनको हम लोग system software बोलते हैं क्योंकि इनसे systems चलता है system मतलब computers, laptops बगएरा बगएरा तिक है mobile phones भी जैसे कि android एक system software है और application software होता है जिस उस software मतलब computers में आप जो भी software install करते हो Microsoft Office या फिर Chrome या फिर कोई भी player कोई भी browser कुछ भी जैसे कि MATLAB या फिर आप कुछ भी मतलब कुछ भी अपना काम का कुछ भी use करो ठीक है Photoshop बगएरा बगएरा मतलब के कोई भी software में सब के सब application software होते हैं तो यार मतलब यह आज को जो वीडियो है मैं बोल रहा हूं कि क्रैक software क्यों यूज नहीं करना चाहिए उससे पहले हम लोग जान लें थे कि लिए उसको बनाते कैसे वो लोग क्यों बनाते हैं कौन से intention से बनाते हैं यह वाला वीडियो बनाने का भी एक परपस है ठीक है इसलिए मैं बना रहा हूं ठीक है जब आप लैप्टॉप खरीबते हो तो लैप्टॉप के साथ अगर दे देते हैं lifetime प्रोड़क के साथ तब तो सही है ठीक है बहुत सारे लैप्टॉप से मिलता भी है जैसे कि Microsoft Office का student version मिलता है जिसमें word, powerpoint, excel यह तीने आपको free में मिल जाते हैं ठीक है मतलब free नहीं आप प प्रोड़क की होता है वो देख देते हैं वो लोग integrated आप उसको इरीज करोगे तो दूसरी बार आपको नहीं मिलेगा अगर अगर अलग से प्रोड़क की खरीते हो वो अलग चीज है लेकिन अगर आप ऐसे यूज करते हैं मतलब integrated जो दिया हुआ हो उसका हटा दोगे मतलब अगर मतलब आप पकड़ लो कि आप अभी laptop खरीते हैं लेकिन आपने उसको हटा दिया किसी दुरूसरे software के लिए तो फिर से नहीं मिलेगा आपको इंटीग्रेटेड प्रोड़क की तो क्या होता है कि यार अभी Microsoft जो office होता है उसका बहुत सारे crack versus आपको torrent में मिल जाएग करना चाहिए वो जो बनाते हैं वो क्या करता है कोई भी programmer या फिर कोई भी hacker वो उसको जो actual version का जो software है उसके अंदर कुछ मैलियस, codes या फिर viruses कुछ extra unwanted software और बहुत सारी चीज़े डाल सकते हैं अगर आप उसको install करोगे वही चीज़े आपके laptop में भी आ सकती है आपके computer में भी आ सकती है which is very much dangerous for your privacy तो यार privacy क्यों dangerous है अगर यह बात कोई पूछे अगर आप जानना चाते हो तो इसके उपर details एक video बन सकती है तो इस वीडियो में तो उसके बारे बात नहीं करेंगे अगर आपको जानना है अगर आपको कोई interest है अगर चाते हो इसमें वीडियो आए तो comment में बताना पका एक बना दूंगा मैं तो बात करते हैं आप लोगो crack software में problem क्यों तो वो डालता है ठीक है मतलब कोई भी आप उसमें trap में first जाओगे तीन तरह की ऐसी problems होती है first one is extra unwanted software जैसे कि एक example में दूं तो camp player install करने के साथ साथ कभी-कभी आप देख सकते हो कि unwantedly अगर आप conscious ना हो तो Pandora services Pandora TV यह वाला जो software होता है वो install हो जाता है मैं यह बोल रहा है कि वो गलत software है एक example बोल रहा हूं वैसे ही जो crack softwares आप download करते हो net से वो maximum zip file में होती है उसके अंदर क्या है आपको कुछ पता नहीं होता है without extracting after extracting when you are going to install that software unwantedly this kind of malleus extra softwares actually have been installed in your computer so what happens that so a crack software आप install करते हो उसके साथ बहुत सारी छोटी-छोटी softwares install हो जाती है तो ऐसा करते करते हैं एक time के बाद क्या होता है कि आपका computer hang करता है हम लोग सोचते हैं कि laptop slow हो गया actually laptop slow नहीं हुआ आप crack software यूज कर रहे हो इससे CPU में ज्यादा RAM ज्यादा use होता है तो इसके वज़े से आपका computer slow हो जाता है एक time के बाद ठीक है फिर रिसेट करो फिर से सही हो जाता है रिसेट करने के बाद सही कूँ होता है क्योंकि सारी चीजे clear हो जाती है पूरा पूरा मतलब पहले जैसा हो जाता है तो laptop सही में या फिर बहुत सारी चीज़े करनी पड़ती है और फ़िए ठीक है दूसरी चीज़े हैं आपके डेटा को एक्स्ट्राइक करने में उसको फायदा होता है ठीक है इसमें आपका लॉस्ट है ही लेकिन इसमें ब्रॉडर सेंस बताओं तो इस वीडियो में खतम नहीं होगा तो मैं नहीं जा रहा उस पार्ट में एक चीज़ समझ लो कि आपकी प्राइवेसी को खत्रा है बहुत सारी इंजेक्शन फिशिंग वेब बहुत सारी चीज़े हैं हैक करने की लेकिन ये वाला जो पार्ट है ना इसको इंजेक् का बहुत अच्छा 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 इंटिवायर जैसे के कुई किल इस इस नॉट इस जगा में चली जाएंगी जहां पे कुई किल धून भी ना पाए अगर हैकर स्मार्ट हुआ तो ठीक है मैं यह नहीं बोल रहा है कि सारी ऐसी चीज़े हैं जो कुई किल नहीं कर सकता वैसी बात नहीं है लेकिन अगर हैकर बहुत ज्यादा स्मार्ट हुआ तो ऐसी जगा पर आपका वह फाइल जाके रहेगा वहां पर कोई किल टच भी नहीं कर पाएगा तो आपके प्राइवेसी का तो पूरा का पूरा बच जाएगा तीसरी प्रॉब्लम है कि जो मतलब एक इसको यह वाला जो फ्रोड़क की है इसको की को लाने के लिए टिक तो आफ वेसा वेसा कर देते हो तो जिनको कम्प्यूूटर का ज्यादा सब्सक्राइब देना तो उसका गया प्राइवेसी की तो को धजियां उड़ जाती है ठीक है आज बहुत सारी चीज़े देखने के बाद जाने के बाद मैं इसलिए बोल रहा हूं कि आप लोगो क्रैक सॉफ्टेयर यूज नहीं करना चाहिए लूज यूर प्राइवेसी तो लूज यूर ओन प्राइवेसी आप सोच सकते को मेरा डाटा लेकर कोई क्या कर लेगा ठीक है इसको उपर अलग से वीडियो बन सकता है कर आप लोग चाहो तो बताओ पामेंट में पक्का बर्ग बनाऊंगा लेकिन एक चीज़ बता दो कि या लेकिन वीडियो बताना एक रिस्पोंसिबिलिटी बनती है हमारी तो मुझे लगता है कि यह देना चाहिए ठीक है और अगर आप चाहो मतलब मैं तो कुछ सेट अफ सॉफ्टर के मैं दूंगा है लेकिन आपका अगर कोई परपस है कि आप यह वाला काम करते हो इसमें यह वाला सॉफ्टर आप क्रैक यूस कर रहे है उसका अल्टरनेट ठीक है तो चलो गाइस अगर आज आज का वीडियो बहुत इंफर्मेटिव लगा हो तो लाइक जरूर करना और कॉमेंट के थूरू बताना कैसा लगा और क्या क्या तुमको चाहिए वाला नेक्स वीडियो और चैनल पर नहीं हो तो यार प्लीज हिट था सब्सक्राब बट हुआ कर दो